अंडर 19 महिला टीम ने साउथ अफ्रीका के पोचेफस्ट्रूम में इतिहास रच दिया। बता दें, रविवार को टी विश्व कप के फाइनल मुकाबले में भारत ने इंग्लैंड को सात विकेट से हरा दिया। इस जीत के साथ ही भारतीय महिला टीम का वर्ल्ड कप खिताब जीतने का सपना पूरा हो गया। बता दें, इससे पहले भारत की सीनियर या जूनियर महिला टीम कभी खिताब नहीं जीत पाई थी। वहीं आपको बता दें, team india की जीत के बाद BCCI ने खिलाड़ियों और सपोर्ट स्टाफ के लिए कुल पाँच करोड़ रुपए के prize money की घोषणा की है। BCCI सचिव jay shah ने इसकी जानकारी दी है। jay shah ने ट्वीट किया, भारत में महिला क्रिकेट चरम पर है और विश्व कप की जीत ने महिला क्रिकेट का कद काफी ऊंचा कर दिया है। प्राइज के रूप में पूरी टीम और सपोर्ट स्टाफ के लिए पाँच करोड़ रुपए की घोषणा करते हुए मुझे खुशी हो रही है। यह निश्चित रूप से एक राह दिखाने वाला वर्ष है। वहीं jay shah ने टीम को बधाई देते हुए लिखा, वर्ल्ड कप जीतने के लिए इंडिया u-19 team को बधाई। यह एक अभूतपूर्व उपलब्धि है क्योंकि हमारे युवा क्रिकेटरों ने देश को गौरवान्वित किया है। jay shah ने भारतीय महिला टीम को एक फरवरी को अहमदाबाद में होने वाले भारत न्यूजीलैंड टी मैच देखने के लिए आमंत्रित किया है। वहीं आपको बता दें, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने टीम को जीत की बधाई दी है। PM Modi ने ट्वीट कर लिखा, आईसीसी अंडर 19 विश्व कप में विशेष जीत के लिए भारतीय टीम को बधाई। उन्होंने बेहतरीन क्रिकेट खेली है और उनकी सफलता से आने वाले कई क्रिकेटरों को प्रेरणा मिलेगी। टीम को उनके भविष्य के लिए शुभकामनाएं। बता दें, फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम को जीतने के लिए उनहत्तर रन बनाने थे, जिसे उसने 36 गेंद बाकी रहते ही आसानी से टारगेट हासिल कर लिया। सौम्य तिवारी 24 रन बनाकर नाबाद रही। वहीं जीसरा ने भी 24 रन की पारी खेली। वहीं कप्तान शेफाली वर्मा की बात करें तो उन्होंने 15 रनों का योगदान दिया। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।